आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरी इस YouTube चैनल में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे CGPSC prelims 2021-22 के लिए टॉप 50 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस। तो सारे क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट है और सभी क्वेश्चन मैंने जो सुबह सात बजे जो वीडियो आता है ना, जो काफी समय से चल रहा है सीरीज दस क्वेश्चन वाला, तो वहां से मैंने अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को छांट करके यहां पर कलेक्ट किया है। तो ये एक तरह का आपका रिवीजन टाइप का होगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, सारी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा और आंसर देने की कोशिश करिएगा। पहला क्वेश्चन दिया है, छत्तीसगढ़ की कौन सी मिट्टी सबसे अधिक उपजाऊ है? तो ये क्वेश्चन काफी बार घुमा फिरा करके अलग अलग पूछा गया है। अब यहां पर मिट्टियों का जो नाम दिया गया है वो जो है मिट्टियों के स्थानीय नाम है। कन्हार की बात करें तो ये छत्तीसगढ़ में काली मिट्टी को कहा जाता है। आ, मटासी बोला जाता है लाल पीली मिट्टी को। डोरसा जो है काली और मटासी के मिश्रण को कहते हैं, कन्हार और मटासी के मिश्रण को डोरसा कहते हैं। भाटा जो है, जो लेटेराइट टाइप की मिट्टी होती है ना, जो थोड़ी कम उपजाऊ होती है, उसको भाटा कहते हैं। तो इनमें से सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी होती है काली मिट्टी। काली मिट्टी जिसको कहते हैं हमारे छत्तीसगढ़ में कन्हार। तो ऐसे भी पूछा जाता है, ध्यान रखेंगे। तो छत्तीसगढ़ी में काली मिट्टी को कन्हार कहते हैं, बाकी मटासी लाल पीली मिट्टी को। अगला क्वेश्चन दिया है, प्रायद्वीपीय, माफी चाहूंगा, प्रशासकीय आधार पर वनों को तीन भागों में विभक्त किया गया है, निम्न में से क्या एक नहीं है? तो देखो जो जंगल है, वन है, उसको जो है प्रशासनिक आधार पर, मतलब प्रशासन की सुविधा के दृष्टिकोण से तीन भागों में विभक्त किया गया। ये पूरे मतलब इंडिया का ऐसा रूल है। तो कौन सा एक नहीं है ये बोल रहा है। तो देखो आरक्षित वन होता है, संरक्षित वन भी होता है, अवर्गीकृत वन भी होता है, लेकिन इस तरह का कोई भी नहीं होता है वन। तो वन जो है प्रशासनिक आधार पर तीन प्रकार के होते हैं, आरक्षित, संरक्षित, अवर्गीकृत। अगला क्वेश्चन दिया है, छत्तीसगढ़ राज्य में नगर पंचायतों की संख्या है। तो नगर पंचायतों की संख्या अभी जो है ना 112 दिया हुआ है। आप वेबसाइट में भी एक बार चेक कर लीजिएगा तो 112 दिया हुआ है नगर पंचायत। अगला क्वेश्चन है, बस्तर के जनजातियों में झाड़ फूंक करने वाले को कहते हैं बस्तर के क्षेत्र में। तो देखो जो बैगा है वो जो है ना शेष छत्तीसगढ़ में जो बैगा जाति के लोग होते हैं वो गोंडों के पुजारी के रूप में कार्य करते हैं। तो एक तरह से जो गोंड है, जो बैगा है, वो समझ जाओ झाड़ फूक वाला काम कर रहे हैं। उसमें जो टोनही है, ये छत्तीसगढ़ क्षेत्र में जो जादू टोना करने वाली महिला है उसको कहा जाता है। और वर्ष 2005 में टोनही प्रताड़ना अधिनियम भी पारित किया गया था, जिसके तहत किसी भी महिला पर अगर कोई टोनही का आरोप लगाता है, टोनही का आरोप लगाकर उसको प्रताड़ित करता है, तो उसके विरुद्ध कार्यवाही की जाएगी। मतलब ये सारा बकवास चीजें हैं जो जादू टोना वगैरह, लेकिन यहाँ पर जो है प्रचलन में है जनजातियों में। तो टोना ही आपको ध्यान रखना है, जादू टोना करने वाली महिला। सिरहा, ये जो है ना बस्तर क्षेत्र में झाड़ फूंक करने वाले को कहते हैं सिरहा। पुजारी तो भाई पुजारी होता है जो मंदिर में पूजा करवाता है। तो देखो सिरहा जो है बस्तर क्षेत्र में झाड़ फूंक करने वाले को कहते हैं। आप जगदलपुर जाएंगे ना तो वहां पर जो राजमहल है, जहां पर दशहरे के टाइम पर मुख्य कार्यक्रम आयोजित होता है राजमहल के आसपास। तो वहीं राजमहल के आसपास ही एक भवन है, काफी पहले से पुराना है, जिसका नाम है सिरहा सार। सिरहा सार, ये जो सिरहा सार है ये सिरहा गुनियाओं के ठहरने का स्थान होता था, तो ये उससे बना हुआ है। ये भी ध्यान रखना, इस तरह की छोटी-छोटी चीजें भी कभी-कभी दे देता है। अगला क्वेश्चन दिया है, छत्तीसगढ़ में प्रथम संस्कृत महाविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया था? तो भाई ये स्थापित हुआ था रायपुर में। आ, मेरे ख्याल से शायद 1955 के आसपास में ये स्थापित हुआ था। जो दूधाधारी मठ के जो महंत वगैरह थे उन्होंने इसकी स्थापना करवाई थी और शायद स्वामी आत्मानंद जी का भी शायद इसमें कुछ रोल रहा था। तो रायपुर। अगला क्वेश्चन दिया है, सुमेलित करने को बोल रहा है व्यक्तिगत सत्याग्रह में भाग लेने वाले व्यक्ति और स्थान, मतलब कि इन व्यक्तियों ने किन स्थान से व्यक्तिगत सत्याग्रह में भाग लिया था। तो देखो पंडित रविशंकर शुक्ल जी ये तो भाई रायपुर से थे, रामगोपाल तिवारी जी ये बिलासपुर से थे, घनश्याम सिंह गुप्त जी दुर्ग से थे, छोटेलाल श्रीवास्तव जी धमतरी से थे। मतलब आपका जो कूट बनेगा 1 2 3 4, ये जो है आपका कूट बनेगा 1 2 3 4 ये। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, किस प्रकार के वनों को स्वतंत्र वन भी कहा जाता है? तो हमने पीछे देखा कि प्रशासनिक आधार पर वनों को तीन भागों में विभक्त किया गया है, आरक्षित वन, संरक्षित वन, अवर्गीकृत वन। इस तरह का कोई भी वन नहीं होता है वर्गीकृत टाइप का। तो यहाँ पर जो है इन्हीं तीनों में से आपको आंसर देना है कि किस प्रकार के वनों को स्वतंत्र वन भी कहा जाता है। तो देखो जो आरक्षित वन होते हैं वो पूर्णतः आरक्षित होते हैं, मतलब कि वहां पर जो है आ, बाहरी लोगों का प्रवेश मना होता है। वहां पर जो है बिल्कुल बाहरी लोग जो है जाकर के कुछ नहीं कर सकते, न ही वहां पर आदिवासी या फिर आसपास के जो ग्रामीण हैं जाकर के पत्ता तोड़ना या फिर लकड़ियां इकट्ठा करना, कंदमूल निकालना, ये सारे काम वहां पर मना होते हैं आरक्षित वन में। संरक्षित वन में थोड़ा बहुत चलता है वन विभाग के देखरेख में, लेकिन जो अवर्गीकृत वन होता है इसमें अधिकतर चीज की आ, मतलब परमिशन होती है। तो जो अवर्गीकृत वन है इसको ही स्वतंत्र वन कहा जाता है। यहाँ पर अधिकतर चीजों का परमिशन होता है। जो वनवासी हैं वो लकड़ियां बटोर सकते हैं, कंदमूल फल फूल इकट्ठा कर सकते हैं, पत्ते वगैरह तोड़ सकते हैं अवर्गीकृत वन में, मतलब कि स्वतंत्र वन में। अगला क्वेश्चन दिया है, किस काल में बस्तर को चक्रकोट और भ्रमरकोट के नाम से जाना जाता था? तो ये दोनों ही नाम आपको ध्यान रखना है, बस्तर के पुराने नाम। तो ये जो है ना <coughs> सॉरी, ये जो है ना नागवंशी काल में कहा जाता था, भ्रमरकोट और चक्रकोट। अगला क्वेश्चन दिया है, छत्तीसगढ़ में किस वृक्ष से लाख प्राप्त नहीं किया जाता है? तो लाख जिससे चूड़ी वगैरह में सजावट का काम किया जाता है ना, तो देखो पलाश से जो है लाख मिलता है, बेर से मिलता है, कुसुम से मिलता है, लेकिन खैर से नहीं मिलता है। खैर से जो है ना कत्था प्राप्त किया जाता है, कत्था।
अगला क्वेश्चन दिया है, छत्तीसगढ़ में स्थापित प्रथम सामान्य शिक्षा का विश्वविद्यालय कौन सा है? तो देखो, छत्तीसगढ़ में स्थापित पहला सामान्य शिक्षा का विश्वविद्यालय, क्वेश्चन आपको सरल लग रहा होगा लेकिन काफी सारे बच्चे जो है इसको बिगाड़ देते हैं। तो यहाँ पर कुछ बच्चे क्या करेंगे, राजकुमार महाविद्यालय को लगा देंगे कि भाई ये तो काफी पहले स्थापित हुआ था। तो देखो, जो राजकुमार महाविद्यालय है, राजकुमार कॉलेज, जो कि रायपुर में है, रायपुर वालों ने इसको देखा भी होगा, जो घड़ी चौक है उससे आजाद चौक जो है ना, जय स्तंभ चौक, उससे आगे जब जाएंगे तो उधर ही लेफ्ट साइड में है, रविशंकर यूनिवर्सिटी तरफ जाते हैं तो उसी तरफ। तो ये जो राजकुमार कॉलेज है ये राजकुमारों के लिए था, न कि सामान्य जनता के लिए। तो ये तो आपका आंसर नहीं होगा। उसके बाद देखिएगा, जो छत्तीसगढ़ महाविद्यालय है ये तो भाई कॉलेज था। क्या था ये? कॉलेज था। कॉलेज महाविद्यालय अलग अलग होते हैं ना, तो ये कॉलेज था। उसके बाद जो इंदिरा कला एवं संगीत विश्वविद्यालय है, जिसकी स्थापना वर्ष 1956 में हुई थी, जिसको हम बोलते हैं कि छत्तीसगढ़ का पहला विश्वविद्यालय था, लेकिन ये विशेष विश्वविद्यालय था क्योंकि यहां पर जो है विशेष शिक्षा दी जाती है। क्या विशेष? संगीत संबंधी शिक्षा दी जाती है, कला संगीत, तो ये विशेष चीज है। तो सामान्य शिक्षा बोल रहा है जहां पर B A, B S C, B com, B C A ये सारा चीज पढ़ाया जाता हो, तो उस तरह का पहला विश्वविद्यालय था पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय, जो 1964 में स्थापित हुआ था। तो इसमें आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना है। अगर खाली पूछे कि छत्तीसगढ़ में स्थापित पहला विश्वविद्यालय कौन था, तो इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय। सामान्य शिक्षा का पहला विश्वविद्यालय तो पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय, और पहला महाविद्यालय तो ये, और अगर ऐसा कुछ पूछे तो राजकुमार कॉलेज। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो असत्य को आपको पहचानना है। राज्य का सबसे गर्म स्थान चांपा है, ठीक है भाई। राज्य का चेरापूंजी अबूझमाड़ को कहते हैं, ये भी ठीक है। राज्य का सबसे ठंडा स्थान चैतुरगढ़, ना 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 ना, ये गलत है। मैन पार्ट यहां आना था, क्या आना था? मैन पार्ट। राज्य में कम वर्षा मैकल क्षेत्र में होती, ठीक है, ये तो आपका जो उत्तर होगा स, असत्य है। अगला क्वेश्चन दिया है, किस प्रकार के वनों में कटाई एवं चराई निषिद्ध होती है? तो भाई कटाई और चराई किस प्रकार के वनों में निषिद्ध होती है, मैंने बताया था आरक्षित वन में। बाकी जो अवर्गीकृत वन है इसमें कोई दिक्कत नहीं है। संरक्षित वन में जो वन विभाग है उसके संरक्षण में हो सकता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन दिया है, कुल बोए गए क्षेत्र का सर्वाधिक प्रतिशत किस भाग में है? कुल बोए गए क्षेत्र मतलब हमारे छत्तीसगढ़ में जो कृषि होता है तो उसमें जो कुल बोए गए क्षेत्र का सर्वाधिक प्रतिशत, तो भाई ये होता है मध्यवर्ती मैदानी क्षेत्र में, क्योंकि उत्तरी छत्तीसगढ़, दक्षिणी छत्तीसगढ़ यहां पर थोड़ा सा कम होता है। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ का प्राचीनतम नाम क्या है? तो भाई छत्तीसगढ़ का प्राचीनतम नाम क्या है? तो कोसल, ध्यान रखना, सबसे पुराना, माफी चाहूंगा कोसल नहीं, दक्षिण कोसल। ये जो है छत्तीसगढ़ का प्राचीनतम नाम है। दक्षिण कोसल छत्तीसगढ़ को रामायण में कहा गया है, रामायण। और ये जो कोसल है ये गुप्त काल में, गुप्त काल में इसको कोसल कहते थे। तो पुराने से पुराने समय में छत्तीसगढ़ को दक्षिण कोसल कहा गया है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं तो दिया है कत्था निकालने का उद्योग स्थित है। तो भाई कत्था निकालने का उद्योग कहाँ स्थित है? तो देखो कत्था जो है खैर वृक्ष से निकाला जाता है, खैर वृक्ष से कत्था निकलता है। खैरवार जनजाति कत्था निकालने का कार्य करती है, खैरवार। तो जो ये जो खैर वृक्ष है, खैरवार जनजाति ये सरगुजा क्षेत्र में निवास करती है, तो अंबिकापुर में कत्था निकालने का उद्योग है। तो यहाँ आपका उत्तर हो जाएगा ये जो द है ना, ये आपका उत्तर होगा, केवल एक। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं तो अगला क्वेश्चन दिया है निम्न में से कौन सा खेल नारी प्रधान नहीं है? नारी प्रधान खेल कौन सा नहीं है? तो देखो फुगड़ी ये नारी प्रधान है, घरघुंदिया भी नारी प्रधान है, बिल्लस भी नारी प्रधान है। नारी प्रधान से तात्पर्य जो केवल और केवल नारियों द्वारा खेला जाता है। चौसर भी नारियां खेलती है, लेकिन ये नारी पुरुष दोनों खेलते हैं, अधिकतर पुरुषों द्वारा खेला जाता है चौसर। तो ये तीनों आपको ध्यान रखना, मतलब चौसर जो है नारी प्रधान नहीं है, बाकी तीनों जो है नारी प्रधान खेल है। और फुगड़ी को विशेष याद रखना कि नारी प्रधान खेलों में फुगड़ी का स्थान सबसे ऊपर है, मतलब कि ये जो है जो लड़कियां हैं, बालिकाएं हैं, उनका सबसे प्रिय खेल इसको हम समझ सकते हैं ना, फुगड़ी को। तो ये भी आप ध्यान में रखेंगे। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, निम्न में से कौन सा खेल पुरस्कार कनिष्ठ खिलाड़ियों को राष्ट्रीय प्रतियोगिता में अच्छा प्रदर्शन के लिए दिया जाता है? तो भाई ये अच्छा क्वेश्चन है, इसको आप लोग ना सॉल्व करने की कोशिश करिएगा मेरे से पहले। तो एक बार प्रश्न को मैं आपको अच्छे से पढ़ के बताता हूं। तो क्या बोल रहा है, निम्न में से कौन सा खेल पुरस्कार कनिष्ठ, कनिष्ठ का मतलब होता है जूनियर, तो जूनियर खिलाड़ियों को राष्ट्रीय प्रतियोगिता में अच्छा प्रदर्शन के लिए दिया जाता है, जिसने नेशनल गेम्स में कुछ अच्छा प्रदर्शन किया हो जूनियर खिलाड़ी ने, तो उसको कौन सा सम्मान दिया जाता है ये आपको बताना है। तो देखिएगा इसका उत्तर होगा शहीद कौशल यादव पुरस्कार। इसमें जो है जूनियर खिलाड़ियों को पुरस्कृत किया जाता है जिसने राष्ट्रीय स्तर पर कुछ अच्छा प्रदर्शन किया हो। उसके बाद जो राजीव पांडेय पुरस्कार है ये वरिष्ठ खिलाड़ियों का, देखो ये जो है कनिष्ठ मतलब जूनियर खिलाड़ियों को ये, और ये जो है वरिष्ठ, मतलब ये क्या हो जाएगा आपका उल्टा हो जाएगा। तो सीनियर खिलाड़ियों को राजीव पांडे, जूनियर खिलाड़ियों को कौशल यादव पुरस्कार। उस पर जो गुंडाधुर सम्मान है ये खेल के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले को दिया जाता है। हनुमान सिंह सम्मान ये जो अपने खेल प्रशिक्षक होते हैं ना उनको दिया जाता है, हनुमान सिंह सम्मान खेल प्रशिक्षकों को। तो आगे बढ़ते हैं, ये आप ध्यान में रखना।
बाकी चीजें भी। चंद्रादितेश्वर नामक सामंत का संबंध किस राजवंश से है? चंद्रादितेश्वर, तो देखो जो चंद्रादितेश्वर है ये बस्तर के नागवंशी शासकों से संबंधित है। एक राजा हुआ नागवंशी शासक धारावर्ष, तो उसका ये सामंत था, धारावर्ष का। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, महानदी की कुल लंबाई कितनी है? तो भाई महानदी की लंबाई की अगर हम बात करें तो टोटल इसकी लंबाई होती है आठ सौ अट्ठावन किलोमीटर। कितना? आठ सौ अट्ठावन किलोमीटर। और छत्तीसगढ़ में कितनी बहती है? तो लगभग दो सौ छियासी किलोमीटर। आगे देखते हैं, एनटीपीसी कंपनी में प्रयुक्त प्रमुख खनिज कौन सा है? एनटीपीसी कंपनी, तो भाई एनटीपीसी कंपनी बनाती क्या है, किस चीज का उत्पादन करती है? इसका पूरा नाम है national thermal power corporation limited. मतलब ये क्या है? पावर कंपनी, बिजली उत्पादन करती है। अब बिजली उत्पादन के लिए रॉ मटेरियल, रॉ मटेरियल क्या चाहिए? आ, तो कोयला। तो एनटीपीसी में प्रयुक्त प्रमुख खनिज क्या है? कोयला। ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो हर तरह से तैयार रहिएगा। अगला क्वेश्चन दिया है, कनिंघम के अनुसार छत्तीसगढ़ का प्राचीन नाम क्या था? तो इतिहासकार कनिंघम, अलेक्जेंडर कनिंघम इसका पूरा नाम था ना, तो इसने जो है छत्तीसगढ़ का प्राचीन नाम महाकौशल बताया है, महाकौशल, महाकौशल। अगला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री सस्ती दवा योजना के, अ, अ, छत-, मुख्यमंत्री सस्ती दवा योजना जिसके तहत रियायती दर पर दवा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से राज्य के नगरीय क्षेत्रों में लागू है, को अब किस नाम से जाना जाएगा? तो यहाँ पर सस्ती दवा उपलब्ध कराई जाती है, इसको श्री धन्वंतरी योजना के नाम से अब जाना जाएगा। तो ये करंट का क्वेश्चन हो गया। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ में बौद्ध धर्म से संबंधित प्राचीन केंद्र कौन से हैं? बौद्ध धर्म से संबंधित तो देखो सिरपुर है, यहाँ पर काफी कुछ मिला है, राजिम भी है, आरंग भी है, भोंगापाल भी है। मैन पार्ट नहीं है, ध्यान रखेंगे मैन पार्ट नहीं आएगा इसमें। बाकी जो सब है ना, सिरपुर, राजिम, आरंग, भोंगापाल, भोंगापाल कोंडागांव जिले में है, तो ये सब जो है प्राचीन समय में बौद्ध धर्म से संबंधित रहे हैं। जो मेन पार्ट है यहाँ पर अभी बौद्ध भिक्षुओं को जो अपने तिब्बत से आए हैं उनको बसाया गया है, शरण दिया गया है, लेकिन यहाँ पर पहले इस तरह का कुछ भी साक्ष्य नहीं मिला है, तो मेन पार्ट ध्यान रखना नहीं आएगा। बाकी एक दो तीन चार, एक दो चार पाँच, एक दो, सॉरी गलत लगा दिया मैंने, ये एक दो चार पाँच। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, नगरनार इस्पात संयंत्र कहाँ स्थापित है? तो भाई नगरनार इस्पात संयंत्र बस्तर जिले में स्थापित है, जगदलपुर से कुछ किलोमीटर दूर पर स्थित है नगरनार इस्पात संयंत्र। अगला क्वेश्चन दिया है, मुरिया जनजाति द्वारा बोली जाने वाली बोली है मुरिया जनजाति। तो भाई मुरिया जनजाति गोंडी बोली का भी प्रयोग करती है और हल्बी का भी, छत्तीसगढ़ी भी बोलती है मुरिया जनजाति। कूट एक बार देख लेते हैं, छत्तीसगढ़ी मेरे ख्याल से नहीं होना है कूट में। तो यहाँ पर देखो जो नारायणपुर के जो गोंड है ना, वो स्पेशली गोंडी बोली का प्रयोग करते हैं। और साथ ही साथ जो कांकेर से लगा हुआ जो एरिया है, कोंडागांव में जो गोंड हैं वो जो हैं गोंडी के साथ साथ छत्तीसगढ़ी बोली का भी प्रयोग करते हैं। साथ ही साथ कुछ हल्बी भी बोलते हैं। हल्बी लगभग लगभग पूरे क्षेत्र में बोला जाता है थोड़ा बहुत। तो गोंडी नारायणपुर क्षेत्र में वहाँ के गोंड, उसके बाद हल्बी, ये जो है ना विशेष करके बस्तर और जितने भी मैदानी एरिया के गोंड है ना वो सब जो है हल्बी बोलते हैं गोंड। तो गोंड जन जो मुरिया जनजाति, अरे मैं क्या बता रहा था, माफी चाहूंगा, मुरिया जनजाति ना, सॉरी। तो नारायणपुर के जो मुरिया जनजाति के लोग हैं वो गोंडी बोलते हैं और बस्तर क्षेत्र के मुरिया जनजाति ये अपना हल्बी बोलते हैं। मैंने थोड़ा सा इसमें कुछ शायद मिस्टेक किया, एक बार मैं आपको फिर से बता देता हूं। तो मुरिया जनजाति द्वारा गोंडी और हल्बी बोली का प्रयोग होता है, साथ में थोड़ा सा छत्तीसगढ़ी भी। नारायणपुर कोंडागांव क्षेत्र के जो मुरिया हैं वो विशेष करके गोंडी बोली का प्रयोग करेंगे और बस्तर जिला और उसके आसपास के कुछ क्षेत्र वहां पर हल्बी। तो दोनों ही बोलियों का प्रयोग मुरिया जनजाति द्वारा बोला जाता है और साथ में छत्तीसगढ़ी भी, मुंडा नहीं बोलते हैं। तो यहां आपका कूट हो जाएगा एक और तीन, एक और तीन। अगला क्वेश्चन दिया है, सुरता के सोन किरण किसकी आत्मकथा है? सुरता के सोन किरण, तो ये जो आत्मकथा है सुरता के सोन किरण, ये होना चाहिए लखन लाल गुप्त जी का। हाँ, इन्हीं का है, लखन लाल गुप्त जी की रचना है, आत्मकथा है सुरता के सोन किरण। निम्न में से किनका विवाह सतनामी समाज के गुरु अगमदास से हुआ था? तो भाई जो मिनी माता है इनका विवाह हुआ था सतनामी समाज के गुरु अगमदास के साथ। मिनी माता जी के बचपन का नाम क्या था? मीनाक्षी, और इनकी हवाई दुर्घटना में मृत्यु हुई थी। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, छत्तीसगढ़ में लाख उद्योग का मुख्य संकेंद्रण किस जिले में है? तो धमतरी जिले में लाख उद्योग का संकेंद्रण है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, आभनेर, मुस्का और पिपरिया नदियों का संगम किस स्थान पर है? तो आभनेर, मुस्का और पिपरिया, इनका जो संगम होता है खैरागढ़ में। खैरागढ़ संगीत विश्वविद्यालय है ना। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1975 में, सॉरी वर्ष 1875 में राजनांदगांव रियासत के राजा महंत घासीदास द्वारा किस स्थान पर संग्रहालय की स्थापना की गई? तो महंत घासीदास जी ने, आ, अच्छा ये जो महंत घासीदास है ना, ये राजा का नाम है, ध्यान रखना, ये कोई मतलब महंत नहीं है। जो राजनांदगांव के जो शासक थे ना वो महंत लिखा करते थे, क्योंकि ये बैरागी वंश के थे, पहले महंत हुआ करते थे, बाद में इनको जो है राज्य मिल गया तो राजा बन गए। तो राजनांदगांव के राजा थे महंत घासीदास, इनके द्वारा रायपुर में महंत घासीदास संग्रहालय स्थापित किया गया जो आज भी है।
अगला क्वेश्चन है, सुमेलित करने को बोल रहा है मंदिर और जिले। डिडनेश्वरी देवी का मंदिर आ, ये मल्हार बिलासपुर में है, मल्हार में है। खल्लारी माता का मंदिर खल्लारी महासमुंद। तेलिन माता का मंदिर केसकाल कोंडागांव। चंद्रहासिनी देवी का मंदिर चंद्रपुर जांजगीर चांपा। तो कूट क्या बन के आ रहा है आपका? तीन चार दो एक, तीन चार दो एक यही होगा ना कूट, तीन चार दो एक। अगर मैं कूट गलत वलत बोलता हूं तो आप सुधारिएगा, तो तीन चार दो एक ये होगा ना। अगला क्वेश्चन दिया है, तीरथगढ़ जलप्रपात के संदर्भ संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। देखते हैं, यह इंद्रावती की सहायक नदी पर स्थित है। तो भाई जो आ, ये जो है ना तीरथगढ़, ये मुनगा बहार नदी में है, जो कि कांगेर नदी की सहायक नदी है, और कांगेर नदी जो है ये सबरी नदी की सहायक नदी है, और सबरी नदी किसकी सहायक नदी है? गोदावरी की सहायक नदी है, और इंद्रावती जो है ना खुद गोदावरी की सहायक नदी है, तो इंद्रावती का इसमें कोई भी लेना देना नहीं है, तो ये गलत होगा। अगला दिया है, यह राज्य का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, ठीक है भाई, ये यह कई खंडों में प्रवाहित होता है, ये भी ठीक है। यह कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है, ये भी ठीक है। तो यहाँ पर दो तीन चार जो है सही होगा आ, ये। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, छत्तीसगढ़ राज्य में आरक्षित वर्ग के लिए संसदीय निर्वाचन क्षेत्र की संख्या है। तो आरक्षित वर्ग के लिए संसदीय निर्वाचन क्षेत्र की संख्या, तो हमारे यहाँ आरक्षित वर्ग कौन-कौन से हैं? तो एसटी और एससी। तो एसटी के लिए चार है, एससी के लिए एक है, तो आपका उत्तर हो जाएगा पांच। देखो एसटी के लिए जो है ना सरगुजा है, रायगढ़ है, कांकेर है, बस्तर है, और एससी के लिए है जांजगीर चांपा। तो पांच जो है आरक्षित वर्ग के लिए है और छह जो है अनारक्षित। अगला क्वेश्चन दिया है, निम्न में से कौन जनजातीय चित्रकार नहीं है? तो वेलगुर मंडावी हैं, नर्मदा सोनसाय भी हैं, जनगढ़ सिंह भी हैं, लेकिन चेंद्रूराम मंडावी ये चित्रकार नहीं थे। ये इनको टाइगर किड के नाम से जाना जाता है क्योंकि बचपन में एक शेर लेकर के आ गए थे, टाइगर लेके आ गए थे। अगला, तो यहाँ पर एक दो तीन जो है, अच्छा क्या दिया है कूट, कौन चित्रकार नहीं है बोल रहा है ना, तो ये होगा आपका जो ये चौथा, मतलब चेंद्रू राम ये जो है चित्रकार नहीं है। अगला क्वेश्चन दिया है, अबुझमाड़िया जनजाति मुख्य रूप से किन जिलों में निवास करती है? तो देखो जो अबुझमाड़िया जनजाति का प्रमुख संकेंद्रण है एक तो नारायणपुर में और साथ ही साथ बीजापुर में, मतलब कि नारायणपुर का जो दक्षिणी भाग है और बीजापुर का जो उत्तरी भाग है वहां पर जो है अबुझमाड़िया जनजाति का संकेंद्रण है। वैसे अधिकतर ये नारायणपुर में है और थोड़ा बहुत बीजापुर में। तो दो और चार आपका जो है कूट होगा, दो और चार।
अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, कर्मवीर पत्रिका के संपादक कौन थे? कर्मवीर पत्रिका के संपादक थे भैया माखनलाल चतुर्वेदी। अगला क्वेश्चन दिया है, राजा तुष्टिक का संबंध किस वंश से है? तो राजा तुष्टिक का संबंध है पर्वत धारक वंश से। किससे? पर्वत धारक वंश। ये देवभोग क्षेत्र में शासन करते थे। अगला क्वेश्चन दिया है, चरणदास चोर नाटक की रचना किसने की थी? तो चरणदास चोर नाटक की रचना करने वाले हैं हबीब तनवीर। इंपॉर्टेंट है। अगला दिया हुआ है, छपाही, देवराही और भौराही किस तरह के आभूषण के प्रकार हैं? तो ये जो है ना अंगूठी के प्रकार हैं। अंगूठी जिसको क्या कहेंगे हमारे छत्तीसगढ़ी में, मुंदरी, मुंदरी। अगला क्वेश्चन दिया है, छत्तीसगढ़ राज्य में रतनपुर के कलचुरियों की राजधानी किस स्थान पर नहीं है? तो नहीं थी। तो छत्तीसगढ़ राज्य में रतनपुर के कलचुरियों की बात कर रहा है कि इनकी राजधानी किन स्थान पर नहीं थी। तो देखो पाली में नहीं थी, बाकी तुम्माण में था, सबसे पहला तो तुम्माण में था, फिर रतनपुर में, फिर थोड़े समय छुरी कोसगई भी राजधानी गया था। पाली जो है ना बाणवंशीय शासकों की राजधानी थी, तो पाली में इनकी राजधानी नहीं थी। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, मौखरी राजकुमारी वशाटा देवी द्वारा किस स्थान पर ईंटों से मंदिर का निर्माण करवाया गया था? क्वेश्चन ना बड़ा सरल है, लेकिन थोड़ा सा घुमा दिया है, मौखरी राजकुमारी ईंटों से निर्मित मंदिर ऐसे बोल करके, तो कंफ्यूज मत होना। मौखरी राजकुमारी वशाटा देवी कौन थी भाई? तो ये थी पांडुवंशीय शासक महाशिवगुप्त बालार्जुन की मम्मी थी ये, और जो हर्षगुप्त थे ना उसकी पत्नी थी। तो इन्होंने कौन सा मंदिर बनवाया था? तो सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर जो ईंटों से निर्मित है। अगला क्वेश्चन दिया है, कौन सा जलप्रपात बस्तर जिले में स्थित नहीं है? तो भाई चित्रकूट बड़ा फेमस है, बस्तर भारत का नियाग्रा ये है, कांगेर धारा भी है कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में, सात धारा ये है दंतेवाड़ा में, बाकी तीरथगढ़ भी है यहीं पर कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में। तो जो सात धारा है ये दंतेवाड़ा जिले में है, तो यही आपका उत्तर होगा, स जो है नहीं है। अगला क्वेश्चन दिया है, सुमेलित नहीं है, कौन सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। देखते हैं, अस्पृश्यता आंदोलन के जनक पंडित सुंदरलाल शर्मा, ठीक है ये। आ, सामाजिक क्रांति के जनक गुरु घासीदास, ठीक है। सहकारिता आंदोलन के जनक पंडित रविशंकर शुक्ल, यही गलत है, यहां पर आना था ठाकुर प्यारेलाल सिंह। आखिरी भी देख लेते हैं, किसान आंदोलन के जनक डॉक्टर खूबचंद बघेल, तो कौन सुमेलित नहीं है भाई? स। अगला क्वेश्चन दिया है, गेड़ी नृत्य के संबंध में क्या सही है? तो गेड़ी नृत्य के संबंध में क्या सही है भाई? तो हरेली अमावस्या से पोला तक किया जाता है गेड़ी नृत्य, ठीक है ये। युवक और युवतियां दोनों इस नृत्य में समान रूप से भाग लेते हैं, युवक और युवतियां दोनों इस नृत्य में, नहीं गलत है, गलत है, इसमें जो है युवक और युवती दोनों भाग नहीं लेते हैं, केवल ये युवकों द्वारा, पुरुषों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है। अगला क्वेश्चन दिया है, इसमें संतुलन बनाए रखने का सुंदर प्रदर्शन होता है, इसमें संतुलन बनाने का सुंदर प्रदर्शन होता है, आपने देखा होगा ना आ, कितना लंबे लंबे बांस पर चढ़ करके नाचते हैं, तो ठीक है ये गेड़ी लोहे और पीतल का बना होता है, गलत है, ये बांस का बना होता है।
अरे कौन कौन सा सही था? पहला सही था, तीसरा सही था, दूसरा और चौथा गलत था। तो यहाँ पर पहला और तीसरा सही है ये स। अगला क्वेश्चन है the role of district collector के लेखक कौन है? The role of district collector, तो ये है भाई स्वर्गीय अजीत जोगी जी की रचना है, जो कि हमारे छत्तीसगढ़ के पहले मुख्यमंत्री थे। तो ये ना मुख्यमंत्री होने से पहले, राजनीति में आने से पहले कलेक्टर थे, काफी पढ़े लिखे आदमी थे और इन्होंने ये किताब लिखी। अगला क्वेश्चन दिया है निम्नलिखित में से क्या सुमेलित नहीं है? तो सुमेलित नहीं है उसको पहचानना है। छत्तीसगढ़ के मंगल पांडे हनुमान सिंह, ठीक है ये। छत्तीसगढ़ के तात्या टोपे गुंडाधुर, ठीक है ये। छत्तीसगढ़ के गांधी डॉक्टर खूबचंद बघेल, ये गलत है। छत्तीसगढ़ के गांधी कहा जाता है पंडित रवि, पंडित सुंदरलाल शर्मा जी को। छत्तीसगढ़ के भगत सिंह रणवीर सिंह शास्त्री, ठीक है ये। तो पंडित सुंदरलाल शर्मा छत्तीसगढ़ के गांधी। अगला क्वेश्चन है वायसराय लिनलिथगो ने महाराजा चक्रधर सिंह के किस कला से प्रभावित होकर संगीत सम्राट की उपाधि प्रदान की? तो देखो महाराजा चक्रधर सिंह ये ना तबला वादन में माहिर थे। बाकी भाई कहाँ से संगीत है, ये तो नृत्य हुआ, हाँ ये भी नृत्य हुआ, तो ये दोनों ही तो आंसर हो सकता ना, सितार या फिर तबला। तो ये जो है तबला वादन में माहिर थे और तबला वादन के लिए ही वायसराय लिनलिथगो ने इनको जो है संगीत सम्राट की उपाधि दी। अगला क्वेश्चन दिया है छत्तीसगढ़ पृथक राज्य निर्माण हेतु गठित प्रथम संगठन था। तो छत्तीसगढ़ पृथक राज्य के निर्माण के लिए जो संगठन बना था उसमें पहला संगठन कौन था? तो वो था छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच। हाँ यही था, छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच, जो कि 1946 में बना था। कब बना था ये? 1946। ये जो छत्तीसगढ़ भ्रातृत्व संघ है ये आया था आपका उन्नीस सौ सड़सठ में आया था ना, हाँ 1967 में। ये 1956 में आया था और ये आया था 1976 में, शंकर गुहा नियोगी। और ये दोनों जो है डॉक्टर खूबचंद बघेल। और ये किसने बनाया था? तो ठाकुर प्यारेलाल सिंह ने। अगला क्वेश्चन दिया है ब्रिटिश ताज के अधीन शासन करने वाले बस्तर के काकतीय शासक थे। तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन हो सकता है। तो देखो जो बस्तर है ये अठारह सौ चौवन में अंग्रेजों का गुलाम बना, तो उसके बाद कौन-कौन से काकतीय शासक हुए? वही जो है ब्रिटिश ताज के अधीन शासन करने वाले काकतीय शासक होंगे। तो एक तो भैरमदेव होगा, रुद्र प्रताप देव, भूपाल देव पहले का था, महिपाल भी पहले का था। तो ये दोनों नहीं होंगे, एक और दो, मतलब भैरमदेव और रुद्र प्रताप देव, ये दोनों जो हैं ब्रिटिश ताज के अधीन शासन करने वाले बस्तर के शासक थे। तो एक और दो जो है आपका उत्तर होगा, एक और दो। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं जो कि इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन होगा। छत्तीसगढ़ राज्य के किस स्थान पर सिपाही विद्रोह हुआ था?
तो भाई रायपुर में हुआ था सिपाही विद्रोह, जहां पर नेतृत्व करता थे सिपाही हनुमान सिंह, जिन्होंने अपने एक अंग्रेज सैन्य अधिकारी शिडवेल की हत्या कर दी थी। इस तरह से रायपुर में सिपाही विद्रोह हुआ था, रा, रायपुर ध्यान रखना। तो इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपसे कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए, किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो जरूर बताइएगा। वीडियो को जितना हो सके उतना आप शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।